Hello students, this is Pari Singh. जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि मैं लेखपाल की प्रिपरेशन कराऊंगी, लेखपाल का जितना भी सिलेबस है मैं उसको कवर अप कराऊंगी, जिसमें मैं हिंदी को स्टार्ट कर चुकी हूँ। और आज मैं ग्रामीण परिवेश के, ग्रामीण समाज के top 20 questions या टॉप क्वेश्चंस लेके आई हूँ, जिसमें मैं डेली 20 क्वेश्चंस को कवर अप कराऊंगी। आ, ये क्वेश्चंस सभी ग्रामीण परिवेश के होंगे, जो कि आपके एग्जाम, एग्जाम लेखपाल एग्जाम के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और फिलहाल तो लेखपाल एग्जाम में ग्रामीण परिवेश आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज के 20 क्वेश्चंस। और ये सारे क्वेश्चंस टॉप क्वेश्चंस होंगे और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। साथ में ही इसमें कुछ ऐसे प्रश्न भी हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज़रूरी हैं और हो सकता है कि लेखपाल के एग्जाम में आ भी जाएं। चलिए शुरू करते हैं आज की class, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी जितनी भी वीडियोज़ हैं आपको उनके नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएं। चलिए शुरू करते हैं आज की class. मालगुजारी से संबंधित न्यायिक कार्यों के सबसे बड़ी संस्था कौन सी है? ऑप्शन ए राजस्व विभाग, ऑप्शन बी राहत आयुक्त, ऑप्शन सी राजस्व परिषद, ऑप्शन डी चकबंदी आयुक्त। स्टूडेंट्स, मुझे आप इसमें आ, क्या बोलते हैं, अपने माइंड में सोचिए कि इसका कौन सा आ, आंसर सही है और इसके लिए मैं आपको दो सेकंड का टाइम देती हूँ। I hope आपने सोच लिया होगा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी राजस्व परिषद, यानी मालगुजारी से संबंधित न्याय कार्यों की सबसे बड़ी जो संस्था है वो राजस्व परिषद है। आगे देखते हैं, बाढ़ की वार्षिक समीक्षा कौन सा विभाग करता है? ऑप्शन ए राजस्व राजस्व अनुभाग दस, राजस्व अनुभाग बारह, राजस्व अनुभाग ग्यारह, राजस्व अनुभाग चौदह। I hope आपने सोच लिया होगा इसका आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी राजस्व अनुभाग ग्यारह। क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ आते हैं। लेखपाल द्वारा एक मई से प्रारंभ खेतों की पड़ताल का क्या नाम है? Option A Aman, option B रबी की फसल, ऑप्शन सी खरीफ की फसल, ऑप्शन डी जायद की फसल। तो स्टूडेंट्स इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जायद की फसल। I hope आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे होंगे स्टूडेंट्स। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। भू राजस्व अधिनियम 1901 के अंतर्गत प्रत्येक हलके में कितने लेखपाल होंगे? ऑप्शन ए दो, option B one, option C five, option D four. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो कि एक है। भू राजस्व अधिनियम 1901 के अंतर्गत प्रत्येक हलके में एक लेखपाल होगा।
अंबेडकर विशेष योजना AVRY के अंतर्गत परियोजना की लागत डैश से कम नहीं होनी चाहिए, यानी जो परियोजना की लागत है वो कितने रुपए से कम नहीं होनी चाहिए। आइए इसके ऑप्शंस देखते हैं। Option A sixty rupees, option B seventy sixty thousand rupees, option B seventy five thousand rupees, option C one lakh rupees, option D fifty thousand rupees. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। आइए चलिए सिक्स नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं, लेकिन उससे पहले स्टूडेंट्स मेरी class को पूरे देखिए। क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा तो नहीं है, सिर्फ ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं और आप डेली इनको आसानी से देख सकते हैं और इजीली चलते फिरते दिख जाएंगे और इसमें कोई ज़्यादा आपको एक साथ बैठने की ज़रूरत भी नहीं है। इसलिए मैंने सोचा कि ज़्यादा बर्डन भी ना हो, लॉकडाउन का टाइम है, आराम से पढ़ाई हो जाए और लेखपाल की भी तैयारी ईजिली हो जाए। तो इसलिए मैंने सोचा कि daily daily twenty twenty questions में आपके लिए लेके आऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें है ना फसली वर्षा को कहते हैं। ऑप्शन ए ईस्वी वर्ष, विक्रम वर्ष, कृषि वर्ष, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो फसली वर्षा को हम कृषि वर्ष कहते हैं। I hope आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे होंगे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सा सत्य है? ए खसरा अधिकार अभिलेख की आधारशिला है। ऑप्शन बी खसरा में 21 व 22 खाने होते हैं। ऑप्शन सी कृषि आंकड़े खसरे में लिखे जाते हैं। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो ये इसके जो ऑप्शंस हैं वो तीनों ऑप्शन सही हैं। खसरा अधिकार अभिलेख की आधारशिला है, खसरा में 21-22 खाने होते हैं, कृषि आंकड़े खसरे में लिखे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, जिस बिंदु पर तीन गांवों की सीमाएं मिलती हैं उसे कहते हैं चौमेड़ा, सिहद्दा, दोहद्दा, चौहद्दा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सिहद्दा कहते हैं। जिस जिस बिंदु पर तीन गांव की सीमा लगती है उसे सिहद्दा कहते हैं। बहार व मालवीय चमत्कार किस फसल की प्रजातियां हैं? ऑप्शन ए अरहर, ऑप्शन बी बाजरा, ऑप्शन सी मटर, ऑप्शन डी मूंग। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है मूंग। बहार व मालवीय चमत्कार मूंग फसल की प्रजातियां हैं। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, भूकृषि का रिकॉर्ड कौन सा है? जमाबंदी, पंचनामा, खतौनी, गिरदावरी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी गिरदावरी। आइए क्वेश्चन नंबर इलेवन पर चलते हैं। धान की खेती में खरपतवार नियंत्रण हेतु प्रयोग किया जाने वाला कृषि यंत्र है? लेजर लेवलर, कोनोवीडर, रोटोवेटर और फर्टीड्रिल। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है स्टूडेंट्स कोनोवीडर। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर।
लैंड रिकॉर्ड मैनुअल कौन से पैरा में वर्णित है? पैरा क 55, पैरा ख 57, पैरा ग 58, पैरा घ 56। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है स्टूडेंट्स ऑप्शन ए पैरा का 55। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर। तो ग्राम प्रधान के लिए व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए? जो न्यूनतम आयु है वो व्यक्ति की कितनी होनी चाहिए? Option A 21 year, option B 18 year, option C 20 year, option D 22 years. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है वो है 21 ईयर मिनिमम। वहीं आगे देखते हैं ग्राम सभा में कितनी जनसंख्या आवश्यक है। जो ग्राम सभा ग्राम सभा लगती है, जो ग्राम सभा है उसमें कितनी जनसंख्या होनी चाहिए? तो 200 होनी चाहिए, 400, 300, 100। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए 200। ग्राम सभा की बैठक, क्वेश्चन नंबर 15 पर चलते हैं। ग्राम सभा की बैठक वर्ष में कितनी बार होती है? तो ग्राम सभा की बैठक वर्ष में चार बार होती है, पांच बार होती है, छः बार होती है, दो बार होती है, कितनी बार होती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए दो बार। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16, ग्राम सभा की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ग्राम सचिव, ग्राम अधिकारी, ग्राम प्रधान या फिर कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए ग्राम प्रधान। स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश में पंचायती प्रणाली कब लागू की गई? स्वतंत्र भारत में जो पंचायती प्रणाली लागू की गई वो कब का लागू की गई? Option A 15 August 1974, option B 18 October 1959, option C 14 October 1950, option D इनमें से कोई नहीं। तो जो ऑप्शन करेक्ट है वो है ऑप्शन ए 15 अगस्त 1947। वहीं ऑप्शन सॉरी क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ आते हैं। प्रधान को हटाने के लिए कितने दिन पूर्व, मतलब जब प्रधान को हटाया जाता है तो कितने दिन पहले उसको सूचना दी जाएगी? ऑप्शन ए 15 डेज पहले या फिर 14, option B, option C 16 days, option D 20 days. तो इसका जो करेक्ट आंसर है स्टूडेंट्स वो है 15 डेज पूर्व। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19, ग्राम पंचायतों के गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है? तो ग्राम पंचायत का गठन आगे देखते हैं ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 30 के तहत, ऑप्शन बी अनुच्छेद 19 के तहत, ऑप्शन सी अनुच्छेद 20 के तहत, ऑप्शन डी अनुच्छेद 40 के तहत। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है स्टूडेंट्स अनुच्छेद 30 के तहत। क्षेत्र पंचायत का प्रमुख अधिकारी कौन होता है? सरपंच, मुखिया, ब्लॉक प्रमुख या फिर कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ब्लॉक प्रमुख। तो स्टूडेंट्स ये तो थे हमारे top thirty sorry top twenty questions. I hope आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे, समझ में आए होंगे और ये क्वेश्चंस आपके लेखपाल के एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए पूरे ट्वेंटी क्वेश्चंस देखिए। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, बहुत कम है, ट्वेंटी क्वेश्चंस हाल हो जाते हैं फाइव मिनट्स का। मैंने इसलिए सोचा कि ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस अगर आप पर डे करेंगे तो एग्जाम आने तक आप बहुत सारे क्वेश्चंस को पढ़ चुके होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही students, thank you so much. मेरी क्लास को पूरा देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, bye.